नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं आपको माई <clears throat> Bangladesh versus England की तीन my11 Circle की टीमें दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे क्रिएट अ टीम का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे जाके आप क्रिएट अ टीम कर सकते हैं और आप वहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना और कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अ, एडिट टीम पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले कीपिंग के सेक्शन पे हम आए हैं तो यहाँ पर जॉस बटलर लूँगा, बेन डकेट को लूँगा, लिटल दास को, तीनों कीपर जो है अच्छे खासे दोस्तों, तीनों को साथ में इस टीम में ले लूँगा। इसके बाद बैटिंग की बात कर ले तो बैटिंग में मैं, अ, एन हुसैन को लूँगा, अ, पी सॉल्ट को लूँगा, रॉनी तालुकदार को लूँगा, डेविड मलान को लूँगा। चारों अच्छे खासे बैट्समैन को लूँगा दोस्तों, क्योंकि चारों अच्छे खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा अभी तक किया भी है। अ, इनमें से दो ने, क्योंकि, अ, एन हुसैन ने अच्छी खासी फिफ्टी लगाई थी और पी सॉल्ट ने भी अच्छे खासा, अ, अच्छे खासे बैटिंग की तो, तो ज़रूर आप इन दोनों को भी ले सकते हैं। और रॉनी तालुकदार और डेविड मलान भी अच्छे खासे प्लेयर है, पहले मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, अ, तो ज़रूर हम टीम में उनको ज़रूर रखेंगे। अब बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो यहाँ पर आपके पास, अ, कुल मिला के चार ऑप्शन है, शाकिबुल हसन, मोइन अली, इन दोनों को तो मैंने लिया ही है। इसके अलावा सैम कुरन और क्रिस वोक्स, ये भी दो ऑप्शन आपके पास है और अफीफ हुसैन को भी आप ट्राई करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मैं इन दोनों को मतलब शाकिबुल हसन और मोइन अली को ही ट्राई करूँगा। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर मैं तस्किन अहमद शुरुआत में काफ़ी अच्छा स्विंग कर लेते हैं, इनको विकेटें मिलने के चांसेस रहेंगे तो इसीलिए इनको लूँगा। और जोफ्रा आर्चर को भी यहाँ पर ज़रूर रखूँगा क्योंकि ये भी अच्छे खासे फॉर्म में है। अ, यहाँ पर, अ, बता दूं दोस्तों कि, अ, इस पिच पर 121 का एवरेज है तो क-, गेंदबाजी चलने के ज़्यादा चांसेस है, तो इसीलिए यहाँ पर शुरुआत में जो स्विंग कर सकते हैं वो बल्ले गेंदबाज ज़्यादा बेहतर रह सकते हैं। और इसके अलावा भी मैं अगली दो टीमों में कुछ ना कुछ चेंजेस ज़रूर करता रहूँगा। चलिए नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन ऑफकोर्स मैं जॉस बटलर को बनाऊंगा और लिटल दास ये भी ओपनिंग के लिए आएंगे या फिर टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, तो इसीलिए इनको भी वाइस कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इनको, अ, वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। सब्सटीट्यूट अगर आ-, आप ऐसे ऐड करना चाहे तो कर सकते हैं। मैं एक टीम में आपको ऐड करके दिखाता, बाकी टीमों में मैं ऐड करके नहीं दिखाऊंगा। सबसे पहले सैम कुरन को मैं ऐड कर लूँगा नंबर वन पर, उसके बाद मैं, अ, यहाँ पर नंबर दो पर क्रिस वोक्स को ऐड करूँगा, नंबर तीन पर मैं आदिल रशीद को, अ, नंबर तीन पर मैं, अ, मुस्तफिजुर को करूंगा और यहाँ पर आदिल रशीद को भी कर लूँगा और इस तरह से सेव टीम कर लूँगा और आपको पहली टीम का प्रीव्यू ज़रूर करके दिखाऊंगा।
देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले तो बेन डकेट, लिटल दास और जॉस बटलर तीनों कीपर मेरे पास है। उसके बाद बैटिंग में David Malan, P Salt, Najmul Hossain Shanto और रोनी तालुकदार, चार बल्लेबाज है। मोइन अली और शाकिबुल दो ऑलराउंडर है, जोफ्रा आर्चर और तस्किन अहमद। काफ़ी ज़बरदस्त टीम है, काफ़ी संतुलित टीम है। चाहे आप इसे बड़ी बड़ी लीगों के लिए ज़रूर यूज कर सकते हैं, बड़ी बड़ी लीगें में से आप ज़रूर कहीं ना कहीं जीत हासिल कर सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं और इसके साथ साथ स्मॉल लीग के लिए भी आप इस टीम को ट्राई कर सकते हैं। दोनों के लिए काफ़ी बेहतर टीम रहने वाली, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बढ़िया टीम तो बनी ही है। साथ ही साथ जॉस बटलर ने पहले टीम में पहली मैच में सड़सठ रन बनाए थे, लिटल दास भी शुरुआत अच्छी कर सकते हैं, तो इसीलिए दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ मैं। बैटिंग के साथ साथ कीपिंग भी करने वाले हैं, तो यहाँ पर एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं स्टंपिंग, रनआउट या कैचिंग के, तो इसीलिए इन पर भरोसा करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, काफ़ी अच्छा रहेगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। दूसरी टीम में भी मैं यहाँ पर देख सकते हैं लिटल दास, बेन डकेट और जॉस बटलर तीनों को साथ में ले रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर कुछ ना कुछ चेंजेस रहने वाले हैं। यहाँ पर बैटिंग में मैं तीन ही बल्लेबाजों को ले रहा हूँ, नजमुल हुसैन, पी सॉल्ट और डेविड मलान, इसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। बात करते हैं ऑलराउंडर्स की। ऑलराउंडर में आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास शाकिबुल और मोइन अली के साथ साथ सैम कुरन भी रहने वाले, क्योंकि सैम कुरन को हर मैच में बाहर रखना थोड़ा मुश्किल है दोस्तों, तो इसीलिए यहाँ पर इनको मैं इस टीम में ज़रूर शामिल कर लूँगा। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में मैं इस बार आदिल रशीद और तस्किन अहमद के साथ जाऊंगा, क्योंकि आदिल रशीद भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है दोस्तों और अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो इस तरह से पहले दूसरी टीम भी हमारी बन चुकी है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन ऑफकोर्स शाकिबुल हसन को बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन मोइन अली को बना रहा हूँ, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद जोड़ी साबित हो सकती है। चलिए दोस्तों पहले टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो देखेंगे फिर से तीन कीपर है, बेन डकेट, लिटल दास और जॉस बटलर। बात करते हैं बैटिंग की तो डेविड मलान है, पी सॉल्ट है, नजमुल हुसैन है। बात करें ऑलराउंडर्स की, मोइन अली है, सैम कुरन है, शाकिब उल हसन है। गेंदबाजी में आदिल रशीद है और तस्किन अहमद है। तो कुल मिला के काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है। ऐसा नहीं कि पिछली टीम ज़्यादा बेहतर थी इस टीम से, ये भी टीम बहुत ही बढ़िया है, वो टीम भी काफ़ी बढ़िया थी। यहाँ पे बात करें पिछली टीम में जॉस बटलर जैसे कप्तान थे, तो इस टीम में शाकिबुल जैसे कैप्टन और मोइन अली जैसे वाइस कैप्टन है। दोनों के दोनों हम सबको पता है किस तरह से बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं और दोनों में काफ़ी ज़बरदस्त हमें पॉइंट दिला सकते हैं। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने बनाया भी है। अगर बात करें तो इस टीम को भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना ही करना है। उसके बाद आप चाहे तो इस टीम को भी स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पहले मल्टीपल्स मतलब एक नहीं दो तीन बड़ी बड़ी लीग्स लगा दीजिएगा दोस्तों, उसके बाद आप स्मॉल लीग के बारे में सोचेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ग्रैंड लीग ना पर अगर आप बड़ी लीग है ना दोस्तों, एक भी जीत जाते ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर कॉन्सेंट्रेट करना होगा हमें कि बड़ी बड़ी लीग्स पर फोकस करना होगा और अगर वहाँ पे जीत हासिल करनी होगी तभी हमें ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको वही सजेस्ट करता हूँ। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव करते हैं और तीसरी टीम दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम की अगर बात करूँ ना तो यहाँ पर मैं एक और चेंज करने जा रहा हूँ। बेन डकेत को मैं इस टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ, सिर्फ जॉस बटलर और लिटल दास के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे और अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं, तो इसीलिए दोनों को ही साथ रखने वाला हूँ। और यहाँ पर इसका फ़ायदा मुझे बैटिंग में जाके होगा दोस्तों, क्योंकि देख सकते हैं Najmul Hossain, P Salt, T Hridoy और रॉनी तालुकादार, इन चारों को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। रान तालुकादार भी काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं, हम सबको पता है। डेविड मलान को ऑलरेडी मैं ट्राई कर चुका हूँ, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं इस टीम में ट्राई नहीं करूँगा उनको। ऑलराउंडर्स पर चलते हैं तो यहाँ पर शाकिबुल और मोइन अली को ड्रॉप करना मुश्किल है, तो इसीलिए इन दोनों को वापस ले लूँगा। मेहंदी हसन मिर्ज़ा अगर खेलते हैं तो आप इनको ज़रूर टीम में शामिल कर लीजिएगा। अब आप किसको ड्रॉप कर सकते हैं वो आप अपना आ, मतलब देख लीजिएगा। गेंदबाजी की बात करूँ तो यहाँ पे मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगा मुस्तफ़िजुर रहमान को भी अपनी टीम में रखिएगा, जोफ्रा आर्चर रखें रखूँगा मैं इस बार, और Chris Jordan death over specialist है तो इनको भी ज़्यादा टीम में टीमों में बाहर नहीं रख सकते, इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों। तो इसीलिए यहाँ पर इस इन तीनों के साथ मैं इस, इस टीम में जा रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन मैं बनाने जा रहा हूँ नजमुल हुसैन को और पी सॉल्ट को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। थोड़ा हटके दोस्तों, तो इसीलिए यहाँ पर ज़रूर बताऊँगा क्यों क्यों मैंने इस तरह से किया, पहले प्रीव्यू ज़रूर कर लेंगे। सबसे पहले लिटल दास, जॉस बटलर, दो कीपर ही रहने वाले। इसका फ़ायदा हमें बैटिंग में हुआ है। T Hridoy, P Salt, Najmul Hossain, Tony T Talukdar, Rony Talukdar. उसके बाद ऑलराउंडर मोइन अली है, शाकिबुल हसन है। गेंदबाजी में जोफ जॉर्डन है, मुस्तफ़िजुर है, जोफ्रा आर्चर है। काफ़ी अलग और हटके टीम है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि थोड़ी अलग और हटके है, जिसका काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। काफ़ी कम लोग रहेंगे इस तरह से टीम बनाने वाले, तो इसीलिए आपको जीतने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है इस टीम के। इसके बाद अगर आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहें तो यूज़ मत कीजिएगा इस टीम को, क्योंकि थोड़ा रिस्की टीम है स्मॉल लीग के लिए, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बढ़िया टीम है। तो इसीलिए यहाँ पर इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए ही सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा।
नजमुल हुसैन शांतो ने पहली मैच में फिफ्टी लगाई थी तो इसीलिए कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। पी सॉल्ट को भी आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं, अच्छे खासे रन बना सकते हैं और स्ट्राइक रेट भी अच्छा रख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है, इन पर ज़्यादा लोगों का ध्यान नहीं गया as a captain vice captain, और अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं ना, आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो इसीलिए यहाँ पर मैं इस तरह से क्या टीमें बनाई, टीम भी बनाई है और इस तरह से कैप्टन वाइस कैप्टन भी मैंने सेलेक्ट किए। कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम है। फिर से बता दूँ, ग्रैंड लीग और बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ ज़रूर कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग और स्मॉल बड़ी बड़ी लीगों में अगर आप एक भी लीग जीत जाते हैं तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है टीम। तो इसीलिए यहाँ पर मैं इस टीम को भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम है, इस टीम को भी क्लोज करते, सेव कर लेते। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको इन तीनों टीमों में कुछ भी चेंजेस करने हैं या फिर कैप्टन वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। और हाँ दोस्तों, आपको एक बात ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि सब्सटीट्यूट ज़रूर लगा दीजिएगा। सब्सटीट्यूट आप लगा सकते हैं चार, और अगर आप मतलब सब्सटीट्यूट लगा देते हैं और अगर आप चेंजेस करना भी भूल जाते हैं तो ऑटोमेटिक वो सब्सटीट्यूट आपकी टीम में आ जाते हैं, तो जिससे आपको कोई नुकसान नहीं होता है। तो I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया है उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।